प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिनों तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। इसके बावजूद किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। ऐसे में सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक किसान अब 29 नवंबर को दिल्ली में चक्का जाम करने का प्लान कर रहे हैं। संयुक्त किसान मोर्चा आज सिंघू बॉर्डर पर बैठक करेगा, जिसमें वो आगे की रणनीति और संगठनों को क्या कदम उठाने हैं उस पर बात करेगा। आपको बता दें, आज सुबह 11 बजे संयुक्त किसान मोर्चा की कोर कमेटी की बैठक होगी, जिसमें 9 सदस्य रहेंगे। इनमें डॉक्टर दर्शन पाल सिंह, बलवीर सिंह राजेवाला और गुरनाम सिंह और योगेंद्र यादव, जगजीत सिंह, हन्नान मोला, जोगिंदर सहित कई और भी शामिल वहां पर रहने वाले हैं और इस बैठक को कई मायने में महत्वपूर्ण भी माना जा रहा है। दरअसल आपको बता दें कि किसान आंदोलन को लेकर आगे की रणनीति इस बैठक में ही तय की जा सकती है। वहीं इसके बाद करीब 12 बजे संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी, जिसमें हरियाणा समेत अन्य राज्यों के कृषि संगठनों के नेताएं शामिल होंगे। और आपको बता दें कि किसान आंदोलन के एक साल पूरा होने के मौके पर किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि जो किसान शहीद हो गए उन्हें याद हम कर रहे हैं। तीनों काले कानून और कोरोना एक साथ आए थे, वो बीमारी थी, वो खत्म हो जाएगा। उन्होंने कहा कि अभी मंजिल बाकी है, सरकार को एमएसपी पर भी गारंटी देनी पड़ेगी। यानी कि अब भी किसान जो हैं वो कहीं ना कहीं बैकफुट पर नजर नहीं आ रहे हैं। हालांकि सरकार तो बैकफुट पर आ चुकी है, सरकार ने तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने का फैसला कर लिया है, लेकिन उसके बावजूद भी किसान अभी भी जो है अपनी मांगों पर अड़े हैं और ऐसे में किसानों की घर वापसी होगी या टकराव सरकार से उनका बढ़ेगा, ये देखने वाली बात है। और आज महत्वपूर्ण बैठक किसानों की होने जा रही है, जिसमें आगे की रणनीति किसान तय करने वाले हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक सलाहकार समिति ने दक्षिण अफ्रीका में पहली बार सामने आए कोरोना वायरस के नए प्रकार को Omicron नाम दिया है, जो एक ग्रीक शब्द है। और इसके साथ ही WHO ने नए कोरोना वेरिएंट को बेहद तेजी से फैलने वाला चिंताजनक वेरिएंट भी करार दिया है। आपको बता दें कि पहले कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट को भी बेहद तेजी से फैलने वाला चिंताजनक वेरिएंट की कैटेगरी में रखा गया था, जिसका प्रसार दुनिया भर में हुआ था और बड़ी संख्या में लोग इसका शिकार भी हुए थे। ये पहले वेरिएंट से ज्यादा तेजी से फैलता था और तेजी से ही लोगों को बीमार भी करता था। ऐसा ही एक नया वेरिएंट Omicron के बारे में कहा जा रहा है। दरअसल आपको बता दें, शुक्रवार को WHO के technical advisory group on virus evolution की बैठक हुई थी, जिसमें नए वेरिएंट B point one point one point five two nine और इसके व्यवहार पर चर्चा हुई। मीटिंग के बाद WHO के प्रवक्ता ने बताया कि अभी शुरुआती अध्ययन से पता चला है कि नया वेरिएंट बहुत ज्यादा संख्या में म्यूटेट हुआ है। तो ऐसे में अफ्रीका में जो कोरोना का नया ये वेरिएंट मिला है वो बेहद चिंताजनक है और ऐसे में तेजी से फैलने वाला ये वायरस बताया जा रहा है। WHO की तरफ से आपको बता दें कि Omicron इसका नाम रखा गया है नए वेरिएंट का, और इसीलिए हर किसी से सतर्क रहने की अपील की जा रही है, क्योंकि अभी से ही आपको बता दें यूएस ने एहतियात बरतते हुए अफ्रीका से आने वाली कई फ्लाइटों को रद्द कर दिया है, उस पर प्रतिबंध लगा दिया है कि वहां से यूएस में कोई भी फ्लाइट नहीं आएगी, क्योंकि मामले ताकि ना बढ़े कोरोना के और एक बार फिर से पहली जैसी स्थिति ना बने। कोरोना के नए वेरिएंट के सामने आने के बाद तीसरी लहर की बढ़ती आशंका के बीच टीके की बूस्टर डोज लगाने की अनुमति देने के लिए सरकार पर दबाव बढ़ गया है। इसके साथ ही टीके के असर की अवधि को 9 महीने तक सीमित करने के यूरोपीय देशों के प्रस्तावों ने भारतीयों के लिए बेरोक टोक आवाजाही आपको बता दें सुनिश्चित करने के लिए बूस्टर डोज की जरूरत बढ़ा दी है। सरकार अभी तक सभी विकल्पों पे काम कर रही है और ऐसे में 2 डोज देने को अपनी प्राथमिकता बताती रही है, लेकिन देश में बड़ी संख्या में टीकों की उपलब्धता को देखते हुए बूस्टर डोज को इसमें रुकावट के रूप में नहीं देखा जा सकता है। देश में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का आंकड़ा 120 करोड़ के करीब पहुंच चुका है और ऐसे में स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार शुक्रवार शाम 7 बजे तक कोविड वैक्सीन की 65 लाख से ज्यादा डोज लगाई गई थी। दरअसल कोरोना के बढ़ते संक्रमण और उसके कारण लगाए जा रहे प्रतिबंधों के विरोध में लोगों के प्रदर्शन को देखते हुए यूरोपीय संघ ने टीकाकरण के आधार पर बेरोक टोक आवाजाही के लिए नए नियम बनाने की जरूरत बताई है। ऐसे में प्रस्तावित नियमों में विश्व स्वास्थ्य संगठन से मान्यता प्राप्त कोरोना रोधी टीके की समय सीमा 9 महीने तक सीमित रखने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि यूरोपीय संघ का मानना है कि टीके की दोनों डोज लेने के 9 महीने के बाद किसी व्यक्ति के शरीर में कोरोना वायरस के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता खत्म हो जाती है, यानी उसके बाद वो फिर से संक्रमित होकर नए सिरे से संक्रमण फैलाने का कारण बन सकता है। जाहिर है 9 महीने की समय सीमा तय होने की वजह से मार्च तक दोनों डोज लेने वाले दिसंबर के बाद यूरोपीय देशों की यात्रा नहीं कर पाएंगे। इसी तरह अप्रैल तक दोनों डोज लेने वाले जनवरी के बाद और मई में लेने वाले दोनों डोज फरवरी के बाद और यूरोप में बेरोक टोक यात्रा पर प्रतिबंध लग जाएगा और धीरे धीरे ऐसे लोगों की संख्या बढ़ती चली जाएगी। वैसे भी ऐसे लोगों की संख्या ज्यादा है जिन्हें दोनों डोज लगे 6 से 7 महीने का वक्त हो चुका है।